सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं chapter number eight, a house is not a home की समरी के बारे में। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहली बात, इसमें हम बात करेंगे इसके टाइटल के बारे में। इसके टाइटल का हम लोग पहले मतलब समझेंगे कि इसमें कहना क्या चाह रहे हैं राइटर, और दूसरी बात हम लोग इसकी समरी देखेंगे। तीसरी बात हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इस चैप्टर से रिलेटेड देखेंगे। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पे जो चैप्टर नंबर एट है, इसका नाम है a house is not a home. अब होम का मतलब क्या होता है, पहले मैं आप लोगों को ये समझा देता हूँ। देखिए, जो होम होता है इसका बेसिकली मतलब होता है प्लेस ऑफ बर्थ, यानी कि आपका बर्थ जहाँ पे हुआ है, आपका जन्म जहाँ पे हुआ है, उसे होम कहते हैं। जबकि जो हाउस होता है वो आपका रेजिडेंशियल एरिया होता है, आप जहाँ पे रह रहे हो जिस एरिए में, और उस एरिया में जो आपका मकान हो उसी को क्या कहते हैं, हाउस। तो होम के साथ अपनत्व तो बहुत ही ज़्यादा होता है, यानी कि अपनापन बहुत ही ज़्यादा जुड़ा होता है, जबकि हाउस के साथ ऐसा कुछ नहीं होता है। ऐसा बात मानना है हमारे ऑक्सफोर्ड का। जबकि यदि हम लोग बात करें, कुछ और लोग कहते हैं हाउस और होम के बारे में, हाउस के बारे में बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि हाउस वो होता है जो कि मिट्टी का बना हो, जो कि किसका बना हो, मिट्टी का, मतलब उसमें सीमेंट, बालू और इस प्रकार की जो नए नए चीज़ें हैं वो ना उपलब्ध हों। जबकि होम जो होता है वो पक्का हाउस होता है, यानी कि वो सीमेंट वगैरह का बना होता है। तो ये दो दो मान्यताएं हैं हाउस और होम के बीच के डिफरेंस के बारे में, जिन्हें मैंने आपको बता दिया। वैसे ज़्यादा सजेस्टेड ज़्यादा सजेस्टेड है ऑक्सफोर्ड वाला कि होम जो होता है वो प्लेस ऑफ बर्थ होता है, हाउस जो होता है वो प्लेस ऑफ बर्थ नहीं होता, ये हमारा रेजिडेंशियल एरिया होता है। अब हम लोग बात करते हैं इस चैप्टर के बारे में, तो ये हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी था। देखिए, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक एक पार्ट बहुत ही ध्यान से सुनिएगा क्योंकि समरी है ना। देखिए, यहाँ पे राइटर बताते हैं कि किस प्रकार के चैलेंजेस को एक टीनेजर फेस करता है, वो अपने मतलब कि टीनेजर के दौरान वो कितने कितने प्रॉब्लम्स को क्या करता है, फेस करता है। तो यहाँ पे होता क्या है कि इसमें जब ये हाई स्कूल के पहले ईयर में जाते हैं, यानी कि आप ही लोगों के साथ हैं नाइन्थ में, तो उसके बाद होता क्या है कि इनका जो क्लास रहता है यहाँ पे इन, इन्हें अलग स्कूल में भेज दिया जाता है और ये बिल्कुल नया स्कूल रहता है। पहली बात तो बहुत ही नया स्कूल रहता है, दूसरी बात इन्हें बहुत ही अकेलापन फील होता है, मतलब कि कोई अपना नहीं दिखता है। और तीसरी बात ये कि वहाँ के टीचर्स जो थे वो भी इनके अपने नहीं थे, वो भी चेंज थे। तो इन्हें जो है वो अपने पुराने टीचरों की बहुत ही ज़्यादा याद आती थी, ये उनसे मिलना चाहते थे और उनके साथ बातें करना चाहते थे बिल्कुल पहले की ही तरह।
क्योंकि जो नए वाले टीचर थे ये उन्हें कुछ अजीब लग रहे थे, पर इनके जो पुराने वाले टीचर हैं वो खुद कहा करते थे कुछ दिन बाद तुम उस उस स्कूल में घुल मिल जाओगे और तब तुम्हें तो, मतलब तब तुम उस स्कूल को इससे ज़्यादा प्यार करोगे। क्लियर? यहाँ तक समझ में आया? फिर उसके बाद इन्हें ये आश्चर्यचकित होते हैं कि क्या सचमुच ऐसा होगा। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसके बाद इस कहानी में क्या होता है कि एक दिन की बात है, ये मतलब ठंडी का मौसम था, तो ये अपने साथ मतलब अपने डाइनिंग टेबल पे बैठ के होमवर्क क्या कर रहे थे, कंप्लीट अपना कर रहे थे। तो अपने डाइनिंग टेबल पे ये बैठ के जब ये अपना होमवर्क कर रहे थे, उसी दौरान इनकी जो बिल्ली है वो इनके आस पास रहती थी। अब ये बिल्ली की खासियत बताते हैं, फोकस करते हैं बिल्ली की खासियत पे। बिल्ली की खासियत यह थी कि वह कभी भी उससे दूर नहीं रहती थी, मतलब राइटर से कभी भी दूर नहीं रहती थी। दूसरी बात, वो रंग बिरंगी बिल्ली थी और बहुत ही प्यारी लगती थी। और तीसरी बात यह है कि वो अपने आनंद प्राप्ति के लिए वहाँ पे मक्खियों को मार रही थी, यानी कि उसे मज़ा आ रहा था मक्खियों को मारने में, इसलिए वो मक्खियों को मार रही थी। चौथी बात ये कि लेखक ने यानी राइटर ने इसे बचाया था, इस छोटी सी बिल्ली की जान बचाई थी। तो ये चार बातों का ध्यान रखिए आप लोग बिल्ली के बारे में, ये भी आपके एग्जाम में पूछ सकता है। क्लियर? तो उसके बाद होता क्या है कि इनके घर में इन्हें धुएँ का एहसास होता है, फिर इन्हें पता चलता है कि इनके घर में आग लग गई है। अब जब इन्हें ऐसा पता चलता है कि यार इनके घर में आग लग गई है, तो ये एकदम से हिचकिचा जाते हैं और दौड़ करके बाहर आ जाते हैं और इनके घर के सभी लोग बाहर आ जाते हैं। क्लियर? उसके बाद इनकी जो मम्मी रहती हैं वो घर में से एक बक्सा उठा लाती हैं, जिसमें कुछ ज़रूरी सामानें रहती हैं। और इसके बाद इनकी मम्मी फिर से हाउस में रश करते हुए जाती हैं और मतलब कि इनकी जो पिता है, अभी अपने पिता के बारे में बताते हैं कि इनके पिता जो है उनकी मृत्यु हो चुकी है। और दूसरी बात ये कि इनके पिता जो थे वो जब ये छोटे थे तभी उनकी मृत्यु हो चुकी थी। तो उनकी फ़ोटो को लेने के लिए इनकी मम्मी क्या करती हैं, हाउस में जाती हैं और इसके बाद ये धुआँ को सूंघ लेती हैं। तो इनके अंदर मतलब कि जो धुएँ में जो इन धुआँ सूंघ लेती हैं वो इन्हें बहुत ही ज़्यादा नुकसान कर देता है। उसके बाद जो तब तक आग वाले जो रहते हैं फायरमैन, वो लोग भी आ जाते हैं। तो वो इस बच्चे को देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे, इस बच्चे को पकड़ लेते हैं घर में जाने से। और इसके बाद इस इस बच्चे को मतलब इस बच्चे की माँ को क्या करते हैं कि एंबुलेंस में रख लेते हैं। एंबुलेंस में ऑक्सीजन के साथ उसे रख देते हैं। उसके बाद जब सब कुछ हो जाता है तो पाँच घंटे बाद जब आग बुझ जाती है तो इनके पास टारगेट क्या आता है, पहला टारगेट आता है कोई रहने की जगह ढूंढे। दूसरा टारगेट इनके पास आ जाता है कि इसकी जितनी भी स्टेशनरी चीज़ें थी, यानी कि स्कूल का बैग, पैंट, शर्ट, जूता वगैरह जितने भी थे वो सबको जुटाना। तीसरी बात इसके पास ये आ जाती थी कि अपने बिल्ली को वापस फिर से पाना। ये सब लेखक कह रहे हैं, ठीक। तो इन्हीं तीनों के पीछे लेखक को अब भागना था। तो इन्होंने रहने के लिए एक मकान ले लिया और अपने बुजुर्गों से कुछ उधार लेकर के एक मकान ले लिया रहने के लिए, ठीक उसी घर के सामने। और इसकी स्टेशनरी की चीज़ इन्हें कैसे मिलती है, इसकी स्टेशनरी चीज़ इन्हें मिलती है इनके दोस्तों के द्वारा, नए स्कूल के दोस्तों के द्वारा, और वहीं ये अपने नए दोस्त बनाते हैं। क्लियर? यहाँ तक क्लियर है?
अब उसके बाद इन्हें तीसरी चीज़ यानी बिल्ली कैसे मिलती है। इनकी जो बिल्ली रहती है वो उसी घर में आग जब जल रही थी तो दूसरी तरफ भाग जाती है, तो एक आंटी जो रहती हैं वो उस बिल्ली को बचा लेती हैं। इस तरह से इन्हें तीनों चीज़ें मिल जाती है। और लेखक जो कि काफ़ी पहले परेशान थे कि उनके पास रहने के लिए घर नहीं है, दूसरी बात उनके पास कोई स्टेशनरी नहीं, वो पढ़ नहीं सकते, तीसरी बात अब उन्हें ऐसा लगता था उनका दुनिया में कोई है ही नहीं, क्योंकि उनके फ्रेंड उनसे बिछड़ गए थे, उनके टीचर उनसे बिछड़ गए थे, उनकी बिल्ली उनसे बिछड़ गई थी, उनके घर उनसे बिछड़ गया था। क्या उनके पास था? उनके पास उस समय कुछ नहीं था। पर अब ये सब कुछ चेंज होकर के इन्हें वापस से मिल चुका है, सो ये फिर से हैप्पी हो जाते हैं। तो क्लियर? तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, यही थी इस वीडियो की समरी। सो यदि आप लोग यहाँ तक आ चुके हो तो प्लीज़ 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ तो आप भी मेरी थोड़ी सी मदद तो कर ही सकते हैं। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में। इसका एक बार रिवीजन कर लीजिएगा और एक बार अपने से रीडिंग जरूर लगा लीजिएगा ताकि आप लोग अच्छे से समझ में आ सके। क्लियर?